चलिए दोस्तों, स्वागत है आप सभी का World Affairs चैनल पर। स्टार्ट करते हैं अपने आज के करंट अफेयर डेली बेसिस पर। यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं quick point, organisation, special day, MCQ day, links of the day and PYQs। आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें aman sir wifistudy, और आपको पूरा कंटेंट current affairs का अवेलेबल हो सके मेरे टेलीग्राम पर। चलिए, और उसके अलावा आपका 20% डिस्काउंट भी दिया जा रहा है रिपब्लिक डे के ओकेजन पर, और लाइव अमन कोड से मिलेगा। ये एक अच्छा अपॉर्चुनिटी है आप सभी के लिए, यूटिलाइज करिए। चलिए, पहला करंट अफेयर आप सभी के सामने। चाइना अब एक नया डैम बना रहा है तिब्बत में, जो कि एक कंसर्न है इवन इंडिया के लिए। चाइना जो ये कंस्ट्रक्ट कर रहा है नया डैम, ये मैब्जा जैंगबो रिवर है तिब्बत में, वहाँ पर इसे कंस्ट्रक्ट कर रहा है। ये ट्राई जंक्शन है इंडिया, नेपाल और तिब्बत का। और उसके अलावा चाइना, आप सभी जानते हैं LAC, line of actual control, जो ईस्टर्न वेस्टर्न सेक्टर, वहाँ पे भी इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप कर रहा है। तो ये डिस्प्यूट रहते हैं बॉर्डर एरियाज में। चलिए, तो इसके बारे में जानेंगे। चाइना ने एक और कंस्ट्रक्शन किया, उसका भी जानेंगे। पहले एक क्वेश्चन आप सबके सामने, इंडिया के जो मेन लैंड का लैटिट्यूड एक्सटेंशन है वो कितना है? आंसर इसका कमेंट बॉक्स पे दीजिएगा। चलिए, तो पहले जानते हैं इस डैम के बारे में। ये जो नया डैम है ये 16 किलोमीटर नॉर्थ होगा ट्राई जंक्शन के, जो इंडिया नेपाल वाला मैंने आपको बताया है, और उत्तराखंड का जो काला पानी एरिया का लोकेशन है ना, उसके जस्ट अपोजिट होगा, तो प्राइम लोकेशन है। और मैब्जा जैंगो जो है ये सहायक नदी है, गंगा नदी के साथ कनेक्ट होती है। और साथ के साथ चाइना ने पहले 2021 में भी एक रिवील किया था कि चाइना अपना जो उनका थ्री जॉर्ज डैम है उससे भी बड़ा डैम जो है, जो कि थ्री जॉर्ज डैम आज के समय में वर्ल्ड का largest hydro power plant capacity dam है, उससे भी ज़्यादा बड़ा जो है सत्तर गीगावाट का जो है डैम बनाया जाएगा। कौन सी नदी पे? जारलुंग जैंगबो नदी पे। अब जारलुंग जैंगबो नदी कौन सी है तो इसके बारे में जानते हैं। देखिए, चाइना में ब्रह्मपुत्रा नदी को जारलुंग जो है तसंगपो नदी कहा जाता है। ये क्वेश्चन भी आपको पता होना चाहिए। अगर इसकी बात करी जाए तो इसका ओरिजिनेशन जो मतलब ब्रह्मपुत्रा नदी का ओरिजिनेशन महा मानसरोवर रिवर में है, है ना, और अरुणाचल प्रदेश में ये इंडिया में एंटर करती है, असम से होते हुए ये बांग्लादेश की तरफ जाती है, है ना। चलिए, तो एक और करंट अफेयर देखते हैं। ये भी एनवायरनमेंट से ही संबंधित कह सकते हैं। आप सभी जानते हैं कि हरियाणा एक सफारी बनाने वाला है, दुनिया की सबसे बड़ी सफारी होगी जू सफारी, और अरावली के आसपास बन रही है। तो इस पर ना कंसर्न जारी किया है बहुत सारे जो एनवायरमेंटलिस्ट हैं उन्होंने, एनवायरमेंटल एक्टिविस्ट जो हैं उन्होंने कहा है कि जो 10,000 एकड़ का अरावली सफारी पार्क प्रोजेक्ट है हरियाणा का प्रपोज्ड वन, ये जो है कुछ इशू कंसर्न है एनवायरनमेंट को लेके, है ना। ये प्रोजेक्ट दुनिया का सबसे लार्जेस्ट होगा सफारी का अगर देखा जाए। इससे इसके अलावा अगर देखें ना, अफ्रीका से बाहर तो एक सराज नाम का एक सफारी ओपन किया गया है फरवरी में ही 2022 में, जो कि 2000 एकड़ का है, और हम हरियाणा 10,000 एकड़ का बना रहा है, तो बड़ा साइज होगा। इसके बारे में पूरा जानेंगे। पहले एक क्वेश्चन, देखिए जो कनकेव मिरर होता है उसमें जो इमेज फॉर्म होती है वो किस तरीके की इमेज होती है, आंसर कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। चलिए तो इस प्रोजेक्ट के बारे में जानते हैं। ये जो अरावली सफारी प्रोजेक्ट है ना, ये जू सफारी डिज़ाइन में बना है। ये एक नेचुरल जंगल सफारी की तरह नहीं लगेगा। और जो अरावली का जो एरिया है ना, इसके जो प्रोजेक्ट है, प्रोजेक्ट में कहीं पे भी मेंशन नहीं है कि अरावली का जो एरिया है, क्योंकि अरावली के पहाड़ हैं, वहाँ पे बहुत सारी चीज़ें हैं, तो उनको कंजर्व करने का कोई भी पॉइंट प्रोजेक्ट में मेंशन नहीं है, तो इसलिए ये बड़ा मुद्दा बना है। अगर देखा जाए वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 जो है पनिशमेंट के जो है स्टेटमेंट्स भी देता है अगर हम एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट नहीं करते, है ना। उसके अलावा फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट भी है 1980 जो कि हाई लेवल प्रोटेक्शन प्रोवाइड कराता है कुछ फॉरेस्ट को, और राजस्थान हरियाणा के आसपास के जो फॉरेस्ट हैं वो तो हैवी प्रोटेक्टेड एरियाज में है ना। चलिए एक और करंट अफेयर देखिए। देखिए हमारे भारत में कौन सा पह, जो पहला स्टेट बना है जिसने 60 दिन जो है मैटरनिटी लीव प्रोवाइड का जो है अनाउंसमेंट किया है गर्ल्स स्टूडेंट्स को। तो मैटरनिटी लीव जो है केरला ने अनाउंस किया है। तो फर्स्ट टाइम ऐसा है कि मतलब एक बड़ा नंबर है, बिग अनाउंसमेंट है। केरला के चीफ मिनिस्टर जो हैं पिनराई विजयन जो हैं, इनके द्वारा कहा गया कि फर्स्ट टाइम कंट्री में जो मेंस्ट्रुअल और मैटरनिटी लीव है वो गर्ल्स स्टूडेंट्स को मिलेगी जो कि 18 साल से ऊपर के हैं, हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट में जो है इस समय स्टेट गवर्नमेंट के। तो ये एक बड़ी अनाउंसमेंट है। चलिए उसके अलावा वैसे भी बहुत सारे मैटरनिटी एक्ट के तहत जो है रूल्स बनाए गए हैं जिसमें सभी कंपनीज में भी ये जो है ज़रूरी हो जाता है। स्टेट टूरिज्म डिपार्टमेंट कौन से स्टेट का है जिसने women friendly tourism project launch किया है? तो ये केरला ने लॉन्च किया है। फर्स्ट स्टेट जिसने इंटरनेट सर्विसेज अपनी खुद की गवर्नमेंट ओन सर्विसेज प्रोवाइड कराने की बात करें तो केरला ने। चलिए एक और करंट अफेयर देखिएगा। देखिए इंडिया नेवी जो है, अब इंडियन नेवी में फिफ्थ कैलेवरी जो कैलेवरी क्लास सबमरीन है उसे इंडक्ट किया जा रहा है, उसका नाम क्या है? तो ध्यान रखना इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है, कैलेवरी क्लास जो है वैगीर है, ठीक है। इससे पहले जो चार जो इंडक्ट किए थे वो भी इंडियन नेवी में ही इंडक्ट किए गए थे, तो अभी जो फिफ्थ वन है वो है वैगीर। ऑफिशियल अनाउंसमेंट हुई है और ये किसके द्वारा डिज़ाइन किया गया, तो मैजगांव डॉक शिप बिल्डर्स जो मुंबई में है उन्होंने कोलैबोरेट किया था नेवल ग्रुप्स के साथ फ्रांस के, उनके साथ कोलैबोरेट करके इसे बनाया। अभी जो हमारे एडमिरल आर हरि कुमार जी हैं चीफ ऑफ नेवल स्टाफ, वो उस इस सेरेमनी में जो है एज अ चीफ गेस्ट जो गए थे। इससे इंडिया सेल्फ रिलायंट हो रहा है। उसके अलावा Aakash for life space conference held हुई, कहाँ पे हुई है? देहरादून में। उसके अलावा जो है ना एयरक्राफ्ट कौन सा है जो इंडियन एयरफोर्स ने सक्सेसफुली जिससे ब्रह्मोस मिसाइल 400 किलोमीटर की रेंज तक टेस्ट किया, तो सुखोई, ठीक है। एक और करंट अफेयर देखिए, कौन से देश के वाइस प्रेसिडेंट हैं जिसका हाल फिलहाल में निधन हुआ भारत में? तो गैम्बिया है। देखिए गैम्बिया अफ, अफ्रीकन कंट्री है जिसके वाइस प्रेसिडेंट बादारा अली जोफे, इनका निधन हुआ भारत में एट द एज ऑफ 65। ये हालांकि बहुत ज़्यादा बीमार चल रहे थे और इलाज कराने के लिए ही भारत में आए थे और सर्वाइव नहीं कर पाए। ये जो गैम्बियन प्रेसिडेंट है अदामा बारो, इनके द्वारा इस चीज़ को कंफर्म किया गया कि इनकी मृत्यु हो चुकी है।
चलिए उसके अलावा तेलुगु एक्टर जिनका निधन हुआ हाल फिलहाल में ऑब्वियसली कृष्णा गरु। उसके अलावा असामी पोइट जिनका निधन हुआ तो नीलमानी पोखान, बड़ा फेमस नाम है। चलिए एक और current affair very very important one, हाल फिलहाल में कौन सा इंटरनेशनल एयरपोर्ट है जिसको best sustainable greenfield airport award दिया गया है? तो आंसर है इस क्वेश्चन का गोवा। देखिए गोवा का ये एयरपोर्ट हमारे जो सीएम थे मनोहर पारिकर जी, उनके नाम पे अब रखा गया है। तो आंसर है इस क्वेश्चन का Goa Manohar international airport MIA। ये प्रेस्टिजियस बेस्ट जो सस्टेनेबल ग्रीन फील्ड एयरपोर्ट घोषित किया गया है। Aviation sustainability and environment award जो है एस्कॉम फोर्टीन इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस में, है ना। ये जो है अवार्ड जो है इनको आउटस्टैंडिंग इनिशिएटिव के लिए दिया गया है, जो कि गोवा इंटरनेशनल एयरपोर्ट लिमिटेड के द्वारा स्टार्ट किया गया। उसके अलावा safety performer of the year GMR Delhi airport SpiceJet को मिला है अवार्ड है, जो कि जीएमआर दिल्ली देता है। जीएमआर ही सभी एयरपोर्ट्स को मैनेज करता है ऑलमोस्ट इंडिया में। उसके अलावा एयरपोर्ट जो कि बैरिस्टर नाथी पाई के नाम पे रखा गया तो आंसर है महाराष्ट्र। एक और देखिए कल एक सवाल पूछा गया था इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम किसने इन्वेंट किया, तो सिला के द्वारा बिल्कुल आंसर सही दिया गया विलियम्स, और भी बाकी सारे आंसर सही है। आज का सवाल देखिएगा, ऐसा चेंज जिसमें कोई भी नया सब्सटेंस नहीं बनता उसे हम क्या कहते हैं, फिजिकल चेंज या chemical change? Answer comment box पे दीजिएगा। दोस्तों ये टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन करें, पूरा कंटेंट यहाँ पे अवेलेबल रहेगा आपका, करंट अफेयर का फुल जीएस कंटेंट आपका अवेलेबल रहता है, ठीक है, आप पूरा यूटिलाइज कर सकते हैं। बाकी आपके लिए डिस्काउंट ऑफर 20% के अवेलेबल है, बट ध्यान रखिएगा 26 रिपब्लिक डे तक के लिए ही है, तो अभी आपके पास मौका है 28 तारीख से पहले आप लाइव अमन कोड से इतना बड़ा ह्यूज डिस्काउंट आप ले सकते हैं। ऑब्वियसली डिस्काउंट के साथ आपको जो है सब कुछ अवेलेबल होगा, अनलिमिटेड होगा। कोई भी कोर्स लेना हो तो आप कोड यूटिलाइज करिए लाइव अमन, और मिस मत करिएगा इसे। इस सब्सक्रिप्शन को लेने के लिए आपको सिर्फ लाइव अमन कोड यूज़ करना है, कोई भी सब्सक्रिप्शन आपको उसमें मिल जाएगा। बाकी आप यूटिलाइज करिए, सेशन को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thanks lot for watching.